के डिफरेंट टाइप्स होती हैं और इन टाइप्स को आपने बहुत अच्छे तरीके से समझना है क्योंकि इनमें से ही मेन एमसीक्यू आते हैं और आपने उनको टैकल करना होता है। अच्छा बेटे सबसे पहले एक टाइप की बात कर लेते हैं जिसको हम लोग कहते हैं थ्रेटेंड मिसकैरेज ठीक है? क्या कहते हैं हम इसको? थ्रेटेंड मिसकैरेज कहते हैं। और थ्रेटेंड मिसकैरेज जैसे कि नाम से समझ आ रही है कि इसका मतलब है खतरा है मिसकैरेज हो सकता है। थ्रेटेंड मिसकैरेज हम कब डिक्लेयर करते हैं? सबसे पहले हम यहाँ पे डिफरेंट साइन सिम्टम्स की बात करेंगे। पहले हम सिम्टम्स की बात कर लेते हैं कि पेशेंट आपके पास किस मसले से आती है। पेशेंट आपके पास आती है, वो ये कहती है, जी डॉक्टर साहब, मेरी प्रेगनेंसी थी, लेकिन ऐसे हुआ है कि मुझे बहुत ज़्यादा एब्डोमिनल पेन हो रहा है और साथ में मुझे ब्लीडिंग भी हुई है। ठीक है? तो अब आपने क्या करना होगा, आपने सबसे पहले वुमेन का क्या करना होता है, अल्ट्रासाउंड करना होता है, उसके ऊपर ही हमें पता चलता है कि प्रेगनेंसी थी, नहीं थी, यूट्रस में थी, कहाँ थी, एक टॉपिक थी, क्या हुआ। अगर मैंने अल्ट्रासाउंड किया और मुझे यूट्रस के अंदर जेस्टेशनल सैक भी नजर आ रही है, मुझे यॉक सैक भी नजर आ रही है, यानी फीटल पोल भी नजर आ रहा है और fetal cardiac activity, fetal heart भी नजर आ रहा है, ठीक है। साथ ही साथ बेटे मैंने फौरन क्या देना है, सर्विक्स को देखना है, क्योंकि ये यूट्रस है और ये नीचे सर्विक्स है। अब यूट्रस में वो कह रहा है कि बच्चा तो है, यानी यॉक सैक भी है और ये भी है, तो साथ में हमने दूसरी चीज क्या देखनी होती है, सर्विक्स को देखना है कि सर्विक्स ऑस जो है वो ओपन तो नहीं होगी। अगर सर्विक्स ऑस अभी क्लोज्ड है तो इसका मतलब है बच्चा यूट्रस में ही पड़ा हुआ है, सर्विक्स ऑस भी क्लोज है, तो वो भी निकला नहीं है बॉडी से, लेकिन निकल सकता है, मिसकैरेज हो सकता है, चूंकि उसको ब्लीडिंग हुई है, यानी कोई इसको ट्रोमा हुआ है उस तरफ या जोर पड़ा या वजन पड़ा या वट, तो हम इसको क्या डिक्लेयर करते हैं, थ्रेटेंड मिसकैरेज डिक्लेयर करते हैं। और यहाँ पे हम ट्रीटमेंट क्या देते हैं, सपोर्टिव ट्रीटमेंट होता है। हम उसको कहते हैं कि उसने वजन नहीं उठानी, स्ट्रेनिंग एक्सरसाइजेज नहीं करनी, अपना ख्याल रखना है, कोई भारी काम नहीं करना, बहुत एहतियात करनी है क्योंकि हो सकता है, क्योंकि एक रिस्क फैक्टर आ गया है, ठीक है। नंबर टू बेटे हमारे पास होता है इनएविटेबल मिसकैरेज। इनएविटेबल नाम से आपको समझ आ रहा है, ये वो होता है जिसको हम अब रोक नहीं सकते। ये ऐसी कंडीशन होती है कि मिसकैरेज होके रहेगा, हम नहीं उसको रोक सकते। वुमेन कैसे आती है, वुमेन आपके पास आती है अगेन एब्डोमिनल पेन के साथ और साथ में ब्लीडिंग के साथ, ठीक है। अब वो यही आपको आपको बताती है कि जी डॉक्टर साहब मेरी प्रेगनेंसी थी लेकिन मुझे बहुत ज्यादा पेट में दर्द भी हो रहा है, ब्लीडिंग भी हो रही है। आपने जब अल्ट्रासाउंड किया तो अल्ट्रासाउंड के ऊपर आपने देखा कि जेस्टेशनल सैक तो है, यॉक सैक तो है, लेकिन बच्चे की हार्ट एक्टिविटी नहीं है, ठीक है। साथ में आपने जब सर्वाइकल ऑस को देखा तो सर्वाइकल ऑस ओपन है, ठीक है। तो अब आप खुद सोचें कि एक ऐसा यूट्रस जिसमें बच्चा तो है लेकिन उसकी फीटल कार्डियक एक्टिविटी नहीं है और सर्वाइकल ऑस खुली हुई है, तो इसका यही मतलब है कि कुदरत कुछ टाइम के बाद इसको खुद ही गिरा देगी, क्यों कि सर्वाइकल ऑस ओपन पड़ी है और बच्चे का हार्ट नहीं चल रहा है, ठीक है। तो ये एक इनएविटेबल मिसकैरेज है, इसको आप रोक नहीं सकते। आप वुमेन को तीन ऑप्शन दे सकते हो, एक्सपेक्टेंट, मेडिकल, सर्जिकल। या तो इसको कुदरत पे छोड़ दो, ये खुद ही बच्चा अबॉर्ट हो जाएगा, या मेडिकल में मैं भी आपको ये ट्रीटमेंट डिटेल से पढ़ाऊंगी। माइजोप्रोस्टोल और माइफीप्रिस्टोन का हम लोग क्या देते हैं, कंबाइन करके देते हैं तो अबॉर्शन हो जाता है। माइजोप्रोस्टोल बेसिकली प्रोस्टाग्लैंडिन ई एगनिस्ट है जो कि इसको क्या करेगी, कॉन्ट्रैक्ट कराएगी, और जो माइफीप्रिस्टोन है वो प्रोजेस्टेरोन एंटेगनिस्ट है, तो जाहिर है प्रोजेस्टेरोन विड्रॉल होगा तो अबॉर्शन आसान हो जाएगा, या सर्जिकल में हम उसका वैक्यूम या एस्पिरेशन कर सकते हैं, ठीक है। नंबर थ्री मिसकैरेज में हमारे पास कौन सी टाइप आ जाती है, इसको हम लोग कहते हैं इनकम्प्लीट मिसकैरेज। क्या कहते हैं? Incomplete miscarriage. Incomplete miscarriage में भी बेटे अगेन वो कंप्लेन्स तो आपके पास सेम ही होंगी ना, यानी पेशेंट आपके पास आएगी किसके साथ? एब्डोमिनल पेन के साथ और साथ में ब्लीडिंग पर पीवी, यानी पर विजाइनम ब्लीडिंग के साथ आई है वो, ठीक है। और जब हमने अल्ट्रासाउंड किया तो वहां पे ना यूट्रस के अंदर, अब थर्ड में क्या होगा कि जो यूट्रस है, यूट्रस के अंदर सिर्फ कुछ प्रोडक्ट ऑफ कंसेप्शन पड़े हुए होंगे और सर्वाइकल ऑस ओपन होगी। यहाँ पे ना ये कुछ टुकड़े पड़े हुए हैं, बच्चा तो है ही। इसका मतलब है मिसकैरेज हो चुका है लेकिन वो इनकम्प्लीट था चूंकि कुछ चीजें, कुछ टुकड़े शुकड़े अंदर भी रह गए हैं। सो क्या मिलता है आपको? प्रोडक्ट्स ऑफ कंसेप्शन। अल्ट्रासाउंड पे क्या नजर आता है? प्रोडक्ट्स ऑफ कंसेप्शन नजर आते हैं। और साथ में अगर आप लोग देखें तो सर्वाइकल ऑस ओपन होती है, तो हम इसको क्या कहते हैं? इनकम्प्लीट मिसकैरेज। इसमें भी ट्रीटमेंट सेम ही है, या तो कुदरत पे छोड़ दे या साथ में ड्रग्स ले ले या सर्जिकली वो उसको इवैक्यूएट करा ले, ठीक है। तो अब अगर आपके पास इसमें से सिनेरियोज आएंगे तो आप लोग इसको डिटेक्ट कर लेंगे। अगर मैं कहूँ कि एक वुमेन आ रही थी, चलिए मैं पहले सारी टाइप्स करा लेती हूँ, फिर मैं आपसे सिनेरियो जरा ब्रेन स्टॉर्मिंग के लिए पूछती हूँ। <clears throat> नेक्स्ट टाइप हमारे पास होती है कंप्लीट मिसकैरेज, ठीक है। अब कंप्लीट मिसकैरेज में बड़ा आसान सा सिनेरियो है, मतलब साइन सिम्टम्स आसान से हैं। वो यही होती है कि वुमन ये कहती है कि डॉक्टर साहब मुझे कल बहुत ज़्यादा एब्डोमिनल पेन हुआ, फिर मुझे ब्लीडिंग होती रही, सुबह से तो रुक गई है लेकिन फिर भी मैं आपके पास आ गई, ठीक है। तो अब ब्लीडिंग जो है वो खत्म हो चुकी होगी, रुक गई है। हम जब उसको अल्ट्रासाउंड के ऊपर देखेंगे तो अल्ट्रासाउंड के ऊपर ना हमें यूट्रस बिल्कुल एम्प्टी नजर आएगा, यूट्रस में कुछ है ही नहीं, और इवन सर्वाइकल ऑस भी क्लोज हो चुकी है। तो इसका यूट्रस कैसे होगा, अगर हम यहाँ देखें, मैं आपको लाइन वाइज बाद में रिवाइज कराऊंगी, तो ये सर्वाइकल ऑस क्लोज हो चुकी है और यूट्रस बिल्कुल खाली है। प्रेगनेंसी पहले थी लेकिन अब नहीं है, तो वो कंप्लीट मिसकैरेज है, वो बॉडी से निकल भी गया और ऑस क्लोज भी हो गई है और अब ट्रीटमेंट के तौर पे कुछ भी नहीं है। आप अगेन इसको क्या करते हो, सपोर्टिव ट्रीटमेंट करते हो, ठीक है। अब एक टाइप होती है ये जिसको हम लोग कहते हैं मिस्ड मिसकैरेज। क्या कहते हैं हम इसको? मिस्ड मिसकैरेज। मुझे लगता है थोड़ा सा मुश्किल लगेगा, पहली दफा मुझे लगता था ये तो मुझे कभी नहीं आ सकता, बाद में मैंने इसको समझ के पढ़ा तो मुझे पता चला ये तो इतना इंटरेस्टिंग है तो बिल्कुल मुश्किल है ही नहीं। मिस्ड मिसकैरेज में बेटे ऐसे होता है कि वुमेन आपके पास ना रेगुलर, यहाँ पे तो वुमेन कंप्लेन के साथ आती है ना, वुमेन आती है रेगुलर चेकअप के लिए। वो आती है जी डॉक्टर साहब ये था वो था, मैंने घर में यूटीपी किया वो पॉजिटिव था, रेगुलर चेकअप के लिए आती है वो आपके पास। अब आप जब उसका यूट्रस देखते हो ना तो यूट्रस के अंदर क्या है, यॉक सैक तो और या जेस्टेशनल सैक तो है, लेकिन बच्चे की कार्डियक एक्टिविटी नहीं है, ठीक है। इसको हम कहते हैं मिस्ड मिसकैरेज, यानी वो नॉर्मली है, उसने घर में यूटीपी किया, वो पॉजिटिव था, वो आपके पास आ गई, एचसीजी पॉजिटिव था, आपने अल्ट्रासाउंड किया, सैक तो बनी हुई है लेकिन बच्चे की कार्डियक एक्टिविटी नहीं है। तो अब आपने याद रखना है कि कार्डियक एक्टिविटी अगर नहीं है तो वो क्या हो सकता है, इनएविटेबल मिसकैरेज या मिस्ड मिसकैरेज। लेकिन फर्क क्या है, फर्क है कंप्लेन्स में, वो आई थी ब्लीडिंग के साथ, ये आती है नॉर्मल चेकअप के लिए, कोई मसला नहीं है, ठीक है। सर्वाइकल ऑस जाहिर है इसके अंदर जो है वो हम देखेंगे तो वो क्लोज ही होगी क्योंकि ब्लीडिंग तो हो नहीं रही। तो इसमें मैनेजमेंट तीन ही होती है, या तो कुदरत पे छोड़ दे, या मेडिसिन ले ले, या सर्जरी करा ले, ठीक है।
अब मैं आपको बताती हूँ, एक और टाइप भी होती है, उन्होंने यहाँ पे शायद ऐड नहीं की थी, आपकी ऑब्स में बुक में है वो, उसको हम लोग कहते हैं ब्लाइटेड ओवम। क्या कहते हैं? ब्लाइटेड ओवम कहते हैं। ब्लाइटेड ओवम में बेटे ये होता है कि वुमेन जो है अगेन अपने रेगुलर चेकअप के लिए आती है और इस रेगुलर चेकअप पे जब आप उसका अल्ट्रासाउंड करते हो तो अल्ट्रासाउंड पे आपको ऐसे नजर आता है कि जेस्टेशनल सैक तो है लेकिन फीटल पोल ही नहीं बना, ठीक है, फीटस का जो पोल बनना है ना वो बना ही नहीं है। तो जब सिर्फ जेस्टेशनल सैक है तो इससे सिर्फ प्लेसेंटा या कवरिंग बनेगी, बच्चा तो है ही नहीं, तो फीटल पोल है ही नहीं है, ठीक है। जब फीटल पोल ही नहीं है तो अगेन सर्वाइकल ऑस क्लोज होगी, तो इसमें भी आप तीन तरह की मैनेजमेंट, एक्सपेक्टेंट, मेडिकल और सर्जिकल कहते हो। तो अब आपने याद रखना है कि अगर फीटल पोल नहीं है तो इसको ब्लाइटेड ओवम कहते हैं। अगर बच्चे की कार्डियक एक्टिविटी नहीं नजर आई एक दफा भी तो इसको मिस्ड मिसकैरेज कहते हैं, ठीक है। और बाकी चारों में वो आपके पास किस तरह से आ रही थी, ब्लीडिंग के साथ, एब्डोमिनल पेन के साथ। अगर तो तीनों चीजें थी, ऑस भी क्लोज थी, सब नॉर्मल लग रहा था, तो लेकिन वो थ्रेटेंड मिसकैरेज है क्योंकि ऑलरेडी ब्लीडिंग हो चुकी है। लेकिन अगर कार्डियक एक्टिविटी ही नहीं है, ऑस भी खुली पड़ी हुई है, तो अब तो आप इसको नहीं रोक सकते, ये इनएविटेबल है। अगर वो ब्लीडिंग के साथ आई है, कुछ कॉन्ट्रासेप्शन प्रोडक्ट ऑफ कंसेप्शन पड़े हुए थे, ऑस भी ओपन थी, तो this is incomplete. खाली यूट्रस है, ऑस क्लोज हो चुकी है, तो this is complete miscarriage. Clear? तो ये डिफरेंट तरह के मिसकैरेजेस हैं और इनमें से बहुत ज्यादा क्वेश्चन आते हैं, तो इनको आप लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से करना है। I know थोड़े से मुश्किल है लेकिन इतने भी ज्यादा मुश्किल नहीं है, ठीक है। अच्छा, ये तो होगी डिफरेंट टाइप्स। अब हम वापस अपने उसी सिनेरियो पे चले जाते हैं। कहाँ चले जाते हैं वापस? इधर। तो मिसकैरेज के साथ वुमेन आ, आ रही है, उसकी रिस्क फैक्टर एटियोलॉजी डिस्कस कर ली। अब वुमेन आपके पास आई है तो आपने उस वुमेन को किस तरह से मैनेज करना है। मैनेजमेंट में बेटे सबसे पहले आपने उसकी हिस्ट्री तो ज़ाहिर ऑफकोर्स लेनी ही लेनी है कि कैसे आपको पता चला प्रेगनेंसी है, ये वो वगैरह। उसके बाद नंबर टू इंपॉर्टेंट स्टेप होता है कि हम लोग ना एबीसी अप्रोच करते हैं, वुमेन को अच्छे तरीके से असेस करते हैं। ये ना हो कि इतनी ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही हो कि उसको हाइपोवॉल्यूमिक शॉक में चली जाए या इस तरह की चीज़, तो एबीसी अप्रोच मस्ट होती है, वो करनी है। उसके बाद हम क्या करते हैं, एब्डोमिनल एग्जामिनेशन कर लेते हैं कि क्या मसला है, क्यों हुआ, कैसे है या जो भी हो रहा है, ठीक है। एब्डोमेन के बाद हम लोगों ने उसकी पेल्विक एग्जामिनेशन भी करनी है कि अभी तक ब्लीडिंग हो रही है, नहीं हो रही, कुछ प्रोडक्ट ऑफ कंसेप्शन तो नहीं आ रही या ऑस ओपन है, क्लोज है, ये सब कुछ। साथ में हम लोग उसका जो है वो ब्लड काउंट भी करा लेते हैं कि अगर ब्लड लगवाने की ज़रूरत तो नहीं है। साथ में बेटे हम लोगों ने उसका ट्रांसवजाइनल अल्ट्रासाउंड भी कराना होता है और आर एच स्टेटस भी मस्ट होता है क्योंकि मिस कैरेज के बाद हम लोग उसको एंटी डी भी लगवाएंगे। अब बात करते हैं हम लोग ट्रीटमेंट की, जो मैं आपको ऑलरेडी थोड़ा थोड़ा बता चुकी हूँ, दोबारा से कर लेते हैं। ट्रीटमेंट ऑप्शन तीन होती हैं, या तो एक्सपेक्टेंट होती है यानी कुदरत पे छोड़ देना, ठीक है, या नंबर टू होती है मेडिकल ट्रीटमेंट यानी दवाइयाँ देना, और नंबर थ्री होती है सर्जिकल ट्रीटमेंट। अब सबसे पहले एक्सपेक्टेंट ट्रीटमेंट की हम बात करते हैं। एक्सपेक्टेंट ट्रीटमेंट हमेशा आपने याद रखना है किसके लिए ऑप्ट करना है, उसके लिए जो एसिम्टोमेटिक हो यानी इतने सिम्टम्स ना हो, ठीक है। और नंबर टू हीमोडायनामिकली बिल्कुल स्टेबल है, ऐसे नहीं है कि इतनी ब्लीडिंग हो रही है कि उसका बीपी गिर रहा है ये वो वगैरह, उसको आप घर नहीं भेज सकते, ठीक है। हीमोडायनामिकली बिल्कुल स्टेबल है तो उसके लिए आप एक्सपेक्टेंट मैनेजमेंट को ऑप्ट कर सकते हो। ये वो वुमेन्स करती हैं जो सर्जरी या मेडिकल ट्रीटमेंट से गुजरना नहीं चाहती, हम उन्हें कहते हैं वो घर चली जाइए, ऑटोमेटिकली अबॉर्ट हो जाएगा। बस ये है कि आपने यूरिन टेस्ट करते रहना है, तकरीबन तीन वीक्स तक आपका यूरिन टेस्ट नेगेटिव आना चाहिए, लेकिन अगर नेगेटिव नहीं आ रहा, यूरिन टेस्ट तीन वीक्स बाद भी पॉजिटिव आ रहा है तो वो हमें विजिट जरूर करें, ठीक है। This is expectant management. Number two बेटे मेडिकल मैनेजमेंट, ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको आनी चाहिए। मेडिकल मैनेजमेंट में हमने क्या करनी है, पहले तो आपने दो ड्रग्स याद रखनी है जो हम देते हैं, मैंने ऑलरेडी भी थोड़ा सा बताया। नंबर वन हम क्या देते हैं, माइजोप्रोस्टोल, और नंबर टू हम क्या देते हैं, माइफीप्रिस्टोन। ये देने से 99% चांसेस होते हैं कि अबॉर्शन बेसिकली हो जाता है। क्यों हो जाता है? जो माइजोप्रोस्टॉल है वो प्रोस्टाग्लैंडिन ई टू एगनिस्ट है, तो इसका मतलब है ये वहां पे क्या करेगी, जोरदार कॉन्ट्रेक्शन शुरू करेगी। और प्रेगनेंसी को रखा हुआ किसने होता है, प्रोजेस्टेरॉन ने, और साथ ही हम प्रोजेस्टेरॉन को अपोज करने के लिए क्या देते थे, माइफीप्रिस्टोन। तो ये क्या है, बेसिकली प्रोजेस्टेरॉन एंटेगनिस्ट है। तो प्रोजेस्टेरॉन वाली सपोर्ट खत्म हो गई, साथ ही यूट्रस ने कॉन्ट्रैक्ट करना स्टार्ट कर दिया, तो अवश्य बात है कि जो प्रोडक्ट्स हैं वो पास आउट कर जाएंगे। लेकिन मेडिकल ट्रीटमेंट के कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे कि बहुत ज़्यादा इसकी वजह से वॉमिटिंग होती है और पेन होता है, तो इसलिए हम लोग साथ में एंटी एमेटिक्स दे देते हैं वॉमिटिंग को रोकने के लिए, और पेन को रोकने के लिए हम लोग साथ में क्या दे देते हैं, एनाल्जेसिक्स भी दे देते हैं। उसके बाद इनको भी कहते हैं कि ये यूरिन टेस्ट ज़रूर करें थ्री टू फोर वीक्स के बाद, और अगर यूरिन टेस्ट इनका नहीं नेगेटिव होता तो ये हमारे पास वापस आए। और कभी कभी ये भी होता है कि कंडीशन इतनी बुरी हो जाती है कि हमें अनप्लान सर्जरी की तरफ जाना पड़ता है। और लास्ट मैनेजमेंट में जो चीज़ होती है वो आपके पास क्या है, सर्जरी, ठीक है। सर्जरी इतनी आसान सी होती है सर्जरी, लेकिन आपने तब करनी है जब एक तो ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा प्रोफ्यूज हो रही हो, ठीक है, नंबर टू के पेशेंट हीमोडायनामिकली इनस्टेबल है, ठीक है, तब आप सर्जरी परफॉर्म करते हैं। सर्जरी से पहले भी लेकिन पेशेंट को आप लोग माइफीप्रोस्टोन दे सकते हो प्रोजेस्टेरॉन की सपोर्ट ख़त्म करने के लिए, और ये अंडर लोकल और जनरल एनेस्थीसिया परफॉर्म की जाती है, और हम लोग बस वैक्यूम एस्पिरेशन और सक्शन क्यूरेटाज कर लेते हैं, ठीक है। सो वैक्यूम एस्पिरेशन और साथ में सक्शन क्यूरेट कर लिया जाता है और इससे फिर जो है वो खत्म हो जाता है। लेकिन इसके कुछ साइड इफेक्ट्स हैं, इसके बाद भी हम लोग यूरिन टेस्ट करते हैं, लेकिन इसके कुछ साइड इफेक्ट हैं। सर्जरी की वजह से सर्विक्स में ट्रोमा हो सकता है, सर्विक्स इनकॉम्पिटेंस हो सकती है। बहुत दफ़ा आपने सुना होगा उनका अबॉर्शन हुआ, मिसकैरेज हुआ, उसके बाद उन्होंने कभी दोबारा कंसीव ही नहीं किया। तो सर्वाइकल या यूट्राइन इनकॉम्पिटेंस डेवलप हो सकती है, इन्फेक्शन हो सकता है, परफोरेशन हो सकती है। और सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है आपका काउंसलिंग, क्योंकि वुमेन इस टाइम बहुत ज़्यादा साइकोलॉजिकल स्ट्रेस से गुजरती है, तो आपने उसको बहुत अच्छे तरीके से काउंसिल करना है कि इसमें आपका, हमारा या किसी का कोई कसूर नहीं है, जो होता है अच्छे के लिए होता है, और हो सकता है कि इस बच्चे के अंदर कोई ऐसी बीमारी हो जो कल आप ना बर्दाश्त कर सकती, तो इसलिए ये कुदरत ने, अल्लाह ताला ने आपसे पहले ही ले लिया, ठीक है। तो काउंसलिंग बड़ा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है, वो आपने ज़रूर करनी है। तो यहाँ पे हमारे पास मिसकैरेज का टॉपिक खत्म हुआ। इसके बाद इस चैप्टर में से दो आसान टॉपिक हैं, रिकरेंट मिसकैरेज और एक टॉपिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में कराती हूँ।